Hi everyone, welcome to my channel. तो आज हम अपने stack Playlist का क्वेश्चन नंबर सेवन करने वाले हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी अच्छा है। क्वेश्चन का नाम है Daily Temperatures, Leetcode number 739, medium level का क्वेश्चन है, ठीक है। It has been asked by Google and Meta और ये रिसेंटली Tokopedia में पूछा गया था, ठीक है। अब आते हैं आगे, इनपुट और आउटपुट देखकर समझते हैं कि क्वेश्चन क्या है। ओके, अब ये देखो कि क्वेश्चन में ये दे रखा है ना कि आपको Daily Temperatures दे रखे हैं, ठीक है। ये हर दिन का टेम्परेचर दे रखा है, ये इस दिन का है, ये इस दिन का है, ये इस दिन का है, इस दिन का है, इस दिन का है, ठीक है। सबका दिन का टेम्परेचर दे रखा है। तो आपसे बात पता है ये क्या पूछ रहा है कि जैसे मान लेते हैं ये 73 है ना, ठीक है, मान लेते हैं आप यहाँ पर हो अभी, आपको और कितना वेट करना पड़ेगा कि जस्ट 73 से थोड़ा टेम्परेचर बढ़ जाए, जस्ट 73 से बड़ा हो जाए, ठीक है। तो आप देखो नेक्स्ट डे ही 73 से बड़ा टेम्परेचर है, तो कितना दिन वेट करना पड़ा, सिर्फ एक दिन। तो देखो यहाँ एक दिन लिखा है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब आते हैं 74 के पास। मान लेते हैं आप 74 में खड़े हो, इस दिन खड़े हो आप, सेवन, टेम्परेचर 74 है, आपको कितना दिन वेट करना पड़ेगा कि जस्ट 74 से बड़ा हो टेम्परेचर। तो देखो जस्ट इसके बाद 75 है, कितना दिन वेट करना पड़ा, सिर्फ एक दिन। तो देखो इसका आंसर यहाँ पर 1 है। तो हर एक इंडेक्स के लिए, हर एक दिन के लिए आपको ऐसे आंसर निकालना है। आप यहाँ पर मान ले, मान लेते हैं 75 है, देखो ध्यान से ध्यान देना, कितना दिन वेट करना पड़ेगा जस्ट 75 से जस्ट बड़ा हो टेम्परेचर। 71 तो छोटा है, 69 भी छोटा है, 72 भी छोटा है, 76 बड़ा है। कितना दिन वेट करना पड़ा, 1 2 3 4, ठीक है, 4 दिन वेट करना पड़ेगा कि जस्ट थोड़ा सा और गर्म हो जाए टेम्परेचर। 75 से बड़ा 76 है, 4 दिन वेट करना पड़ता है, यहाँ पर आंसर 4 है। सिमिलरली 71 के लिए देखो, एक दिन दो दिन है ना, तो 71 के लिए देखो यहाँ पर आंसर 2 दे रखा है, ठीक है। 69 के लिए बस एक दिन वेट करना पड़ा, 72 उसके जस्ट एक दिन बाद 1 टेम्परेचर है। 72 के लिए 76, बस एक दिन और। 76 के लिए देखो कोई है ही नहीं, इसके आगे कोई भी दिन में टेम्परेचर 76 से बड़ा है ही नहीं, तो इसका आंसर 0 है देखो यहाँ पर। सिमिलरली फॉर 73 आंसर 0 है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन ना दिमाग में आ चुके होंगे आपके कि ऐसे क्वेश्चन तो भाई stack से ही बनते हैं, बट मैं पहले stack से नहीं बनाऊंगा। सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, हमेशा ब्रूट फोर्स से बनाते हैं, ठीक है। तो आ जाते हैं सबसे पहले ब्रूट फोर्स पे, ठीक है। इसको कॉपी कर लेते हैं, इसको यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। पहले आते हैं ब्रूट फोर्स पर, ठीक है। अब देखो ब्रूट फोर्स तो बहुत सिंपल है ना, आपको क्या करना है, जस्ट उससे बड़ा एक एलिमेंट ढूंढना है ना। जैसे मान लेते हैं आपका आई यहाँ पर है, आपका आई यहाँ पर है, आप एक और लूप चलाओ, ठीक है, जो 73 से जस्ट बड़ा एलिमेंट ढूंढ के दिखाएगा, ठीक है। तो जे स्टार्ट करोगे आई प्लस वन के आई के बाद, तो जे यहाँ से स्टार्ट होगा। क्या ये आई, आई से बड़ा है? यस, ये बड़ा है, तो आ, हम मिल चुका है एक एलिमेंट जो जस्ट इससे बड़ा है, तो इसका इंडेक्सिंग कर देते हैं zero one two three four five six seven. तो जे यहाँ पर, आई यहाँ पर, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, वन है, वन माइनस ज़ीरो, तो वही मेरा आंसर होगा कि एक दिन वेट करना पड़ा, यहाँ पर वन हो गया। चलो ठीक है, इसका तो मिल गया, आई का आंसर मिल गया। अब आई को प्लस प्लस कर देंगे, आई यहाँ पर आ जाएगा, जे यहाँ से स्टार्ट होगा। तो मुझे क्या करना है, सेवेंटी फोर से जस्ट बड़ा ढूंढना है, ठीक है। तो जे कहाँ से स्टार्ट होगा, आई प्लस वन से। देखो ऑलरेडी सेवेंटी फाइव हमें मिल चुका है जो कि सेवेंटी फोर से जस्ट बड़ा है, ठीक है। तो टू माइनस वन, दोनों का इंडेक्स माइनस करके पता कर लेंगे कितने दिन लग रहे हैं, टू माइनस वन यानी कि एक दिन लग रहे हैं, ठीक है। वन लिख दिया हमने, ठीक है। इस आई के लिए भी आंसर निकल चुका है। अब आई को आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है, और जे यहाँ से स्टार्ट होगा। सेवेंटी फाइव से जस्ट बड़ा ढूंढना है, ठीक है। तो जे यहाँ पर है, सेवेंटी वन है ये तो नहीं, आगे बढ़ना पड़ेगा। जे यहाँ पर आया, नहीं, ये भी सेवेंटी फाइव से बड़ा नहीं है, ये भी सेवेंटी फाइव से बड़ा नहीं है, ये सेवेंटी फाइव से बड़ा है। इंडेक्स क्या है भाई, छः है, और आई का इंडेक्स क्या है, टू है, सिक्स माइनस टू फोर, ठीक है। हमें मिल गया चार दिन के बाद एक बड़ा टेम्परेचर। अब आई प्लस प्लस, अब इसका निकालते हैं, ठीक है। ठीक है, हर किसी का निकाल रहे हैं एक एक करके, है ना। अब इस सेवेंटी वन का निकाल रहे हैं, जे यहाँ से स्टार्ट होगा, सिक्सटी नाइन सेवेंटी वन से बड़ा है, नहीं है, सेवेंटी टू सेवेंटी वन से बड़ा है, येस, है ना। फाइव माइनस थ्री टू, दो दिन के बाद हमें एक टेम्परेचर बड़ा मिल जाएगा। अब आई प्लस प्लस, आई यहाँ पर है, जे यहाँ से स्टार्ट होगा, देख रहे हो, एक जस्ट एक दिन बाद ही मिल गया मेरे टेम्परेचर, तो फाइव माइनस फोर वन हो गया, ठीक है, है ना। अब आई आ जाएगा यहाँ पर, सेवेंटी टू से जस्ट बड़ा, जे यहाँ पर है, सेवेंटी सिक्स, दोनों के बीच का डिफरेंस वन है, क्लियर है। इसी तरह अब आई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर जे यहाँ से स्टार्ट होगा। मैंने देखा कि ये तो बड़ा है नहीं और जे बाहर निकल गया, अगर बाहर निकल गया मतलब कोई बड़ा मिला ही नहीं मुझे, तो ज़ीरो होगा, है ना। सिमिलरली आई यहाँ पर आया, ये तो लास्ट एलिमेंट है, लास्ट एलिमेंट के बाद कोई एलिमेंट ही नहीं है, तो उसका आंसर ज़ीरो होगा, ठीक है, जे क्योंकि ऑलरेडी बाहर होगा। तो ये तो सिंपल है, ब्रूट फोर्स है, ये आपको करना है, ओके, ये आपको करना है, मिस नहीं करना। इंटरव्यू में हमेशा they want you to start from brute force, okay, you want to do start from brute force, ठीक है। अब इसका कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा यार, ऑब्वियस है आप एक बार आई का लूप चला रहे हो और हर एक आई के लिए आगे जा रहे हो, है ना, तो एन स्क्वायर Time Complexity हो जाएगी, ठीक है। अब आते हैं इसका बेटर अप्रोच, ठीक है, यूजिंग stack, यानी कि ऑप्टिमल अप्रोच, ऑप्टिमल अप्रोच, ठीक है। We will use stack to solve this. देखो मैंने आपको बताया था कि इस तरह के क्वेश्चंस ना हमेशा stack से बनते हैं। कैसे कैसे क्वेश्चन, नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, ठीक है, नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट, ठीक है, फिर एक होता है जस्ट प्रीवियस ग्रेटर एलिमेंट, है ना। उसके बाद होता है जस्ट प्रीवियस स्मॉलर एलिमेंट, है ना, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन ना स्टैक से ही बनते हैं, क्योंकि देखो ना आप एक्चुअली में करते क्या हो ना ऐसे क्वेश्चन में कि आप हर एक आई पर फिर इटरेट करते हो आगे, हर एक आई पर आप इटरेट करते हो, है ना। तो वैसे क्वेश्चन को आप ऑब्वियस स्टैक से क्यों सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि मान लो अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करना यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ये मान लेते हैं यहाँ से स्टार्ट करना स्टार्ट करते हैं, तो स्टैक में देखो फ़ायदा क्या है ना, मान लेते हैं आपने 73 रखा, ठीक है, फिर आया 76 आ गया, ठीक है, तो आप स्टैक के टॉप पर देख के बता सकते हो कि अच्छा ये बंदा मुझसे छोटा है तो इसको मैं पॉप कर दूंगा और मैं खुद यहाँ आ जाऊंगा, क्योंकि मुझे जस्ट बड़ा एलिमेंट चाहिए, बट 73 तो मुझसे छोटा था तो मैंने 73 को पॉप कर दिया, चलो ठीक है। अब आता है 72, ठीक है, तो 72 देख रहा है, अच्छा 76 तो जस्ट मुझसे बड़ा है तो बहुत बढ़िया, मैं उसके ऊपर आ जाऊंगा। 76 का इंडेक्स मैं रखूँगा यहाँ पर, ठीक है, इंडेक्स 6 है, 72 का इंडेक्स क्या है, 5 है, दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, 1 है, तो आंसर मिल गया 72 का। अब आता है 69, 69 भी देखेगा, अच्छा मुझसे जस्ट बड़े एलिमेंट 69 72 वो तो टॉप पर है तो मुझे मिल गया। 69 का इंडेक्स 4 है, 72 का इंडेक्स 5 है, 5 माइनस 4 1 हो गया, है ना। फिर देखो 71 जब आएगा ना, तो देखो ध्यान दो, जब 71 आएगा तो वो देखेगा अच्छा 69 है भाई, तू तो मुझसे छोटा है तो तू जो पॉप हो जा, पॉप हो गया। फिर देखा 72, अच्छा 72 मुझसे बड़ा है, ठीक है, तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पर, मेरी इंडेक्स क्या है, 3 है, और 5 माइनस 3 क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। देख रहे हो, तो स्टैक से ये फ़ायदा है कि आपको पास्ट की इन्फॉर्मेशन रहती है। अगर आप उल्टा ऐसे सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो आपको पास्ट की इन्फॉर्मेशन है आप हमारे पास, ठीक है। तो ऐसे question, next greater element, next smaller element, previous greater element, previous smaller element. अब देखो यहाँ पर आप एक्चुअली में क्या कर रहे हो, जस्ट नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट ही तो निकाल रहे हो ना, है ना, ये तो नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन ट्रैपिंग रेन वाटर और भी बहुत सारे पॉपुलर क्वेश्चन हैं जो कि एकदम इसी पैटर्न के होते हैं। तो ये तरीका जब सीख जाओगे ना, ये वाला, ये तरीका जब सीख जाओगे तो आप उन टाइप के सारे क्वेश्चन बना लोगे। और इसी को बोलते हैं मोनोटोनिक स्टैक। थोड़ा फैंसी सा वर्ड है बट आपको पता होना चाहिए, मोनोटोनिक स्टैक। मोनोटोनिक स्टैक का मतलब क्या होता है कि आप ना अपने स्टैक का ना कोई एक ऑर्डर मेंटेन कर रहे हो, है ना, मोनोटोनिक एक ऑर्डर मेंटेन कर रहे हो, या फिर या तो फिर वो इंक्रीजिंग ऑर्डर मेंटेन कर रहे हो या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर मेंटेन कर रहे हो। यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, देखो डिक्रीजिंग ऑर्डर मेंटेन कर रहे थे ना, 71, 72, 76, है ना। तो एक ऑर्डर है, एक ऑर्डर फॉलो करवा रहे हैं हम, हम जानबूझकर स्टैक से, तो that is called monotonic stack, ठीक है। तो मोनोटोनिक स्टैक पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जो आपको यहाँ दिख चुके हैं इधर, है ना। ट्रैपिंग रेन वाटर भी एक बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। फिर एक आई थिंक रेक्टेंगल करके एक क्वेश्चन है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है, मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो अब देखते हैं स्टैक से इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ओके। तो चलो देख लेते हैं, हमारा ये इनपुट था, ठीक है। हम एक स्टैक बना लेते हैं यहाँ पर, ओके, stack यहाँ बना लेते हैं। चलो अब स्टार्ट करते हैं आइटरेट करना, ठीक है। देखो यहाँ ध्यान से, यहाँ पर से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ उल्टे साइड से, ठीक है। I is equal to index लिख लेते हैं zero one two three four five six seven. Index डालेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें नंबर ऑफ डेज निकालने के लिए क्या चाहिए होता है, इंडेक्स ही चाहिए होता था कि हम माइनस करके पता कर सकें, है ना, कितने दिन लगे, ठीक है। तो अभी देखो I is equal to मैं सेवन पर हूँ। पहले तो मैं ये चेक करूँगा कि stack में अभी एलिमेंट है क्या। अगर stack में एलिमेंट नहीं है मतलब मेरा आंसर क्या होगा, ज़ीरो होगा कि भाई इससे बड़ा एलिमेंट तो कोई है ही नहीं सेवेंटी थ्री से राइट साइड में कोई नहीं है, तो चलो ठीक है कोई बात नहीं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं आगे आ जाता हूँ, ठीक है। आई को मैं यहाँ ले आया, ठीक है। और हाँ सेवेंटी थ्री को पुश करना मत भूलना, ठीक है, एलिमेंट तो पुश करेंगे ही, ठीक है। देखो ध्यान देना, मैं एलिमेंट को पुश और पॉप जब कर रहा हूँ ना तो ध्यान देना, Time Complexity मैं इसका समझाऊंगा अच्छे से, तब मैं तब I will I will be expecting कि आपने देखा होगा ध्यान से इसको, ठीक है। अब सेवेंटी सिक्स पर आए, ठीक है। तो सेवेंटी सिक्स ने देखा कि भाई टॉप पे जो एलिमेंट है वो तो मुझसे छोटा है, मुझे जस्ट बड़ा एलिमेंट चाहिए अपने राइट साइड में, तो मुझे इसको पॉप करना होगा, ठीक है। मैंने इसको पॉप कर लिया, तो सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी थ्री को पॉप कर दिया। उसके बाद stack खाली हो गया, stack खाली हो गया मतलब इसका आंसर ज़ीरो होगा, मतलब कोई भी एलिमेंट नहीं है मेरे राइट साइड में सेवेंटी सिक्स के राइट साइड में जो इससे बड़ा है, ठीक है। और सेवेंटी सिक्स को यहाँ पुश कर दिया हमने, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। आई अब आ गया यहाँ पर सेवेंटी टू, सेवेंटी टू आया, उसने देखा अच्छा stack के टॉप में मुझसे बड़ा एलिमेंट है, चलो अच्छी बात है, यानी कि मुझसे जस्ट बड़ा एलिमेंट मेरे राइट साइड में मुझे मिल चुका है। उसका इंडेक्स देखो यहाँ भी मैं नंबर लिख रहा हूँ, ठीक है, बट यहाँ पर एक्चुअली मैं इंडेक्स डालूंगा, ठीक है, जब कोड करूँगा तो, तो मैं इंडेक्स में लिख देता हूँ। सेवेंटी सिक्स का इंडेक्स क्या है, सिक्स है, सेवेंटी टू का इंडेक्स क्या है, फाइव है, ठीक है। तो सेवेंटी टू ने देखा कि अच्छा सेवेंटी सिक्स मुझसे बड़ा है तो, और मेरा इंडेक्स फाइव है, सेवेंटी सिक्स का इंडेक्स सिक्स है, तो दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, सिक्स माइनस फाइव वन, यानी कि टोटल एक दिन मुझे लगेंगे गर्म एक ये वार्मर टेम्परेचर लाने देखने के लिए, ठीक है। एक दिन के बाद जस्ट सेवेंटी टू से बड़ा टेम्परेचर आ जाएगा, चलो ठीक है। अब आई आ गया यहाँ पर, ठीक है, सिक्सटी नाइन आया, तो सिक्सटी नाइन ने देखा stack के टॉप पे, अच्छा ये बंदा तो मुझसे बड़ा है, अच्छी बात है, है ना। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और मैं अपना आंसर निकाल लेता हूँ कि मुझसे राइट साइड में जस्ट बड़ा बंदा कौन है, सेवेंटी टू है, उसका इंडेक्स फाइव है और मेरा इंडेक्स क्या है भाई, फोर है, ठीक है, मेरा इंडेक्स है फोर, ओके। दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, five minus four is equal to one, okay. तो यहाँ पर मैं वन लिख देता हूँ और आई आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। अब आया सेवेंटी वन, ठीक है। सेवेंटी वन ने देखा कि अच्छा stack के टॉप पे सिक्सटी नाइन है, वो तो मुझसे छोटा है, तो उसको पॉप करना पड़ेगा, इसको पॉप कर दिया मैंने, ठीक है। अब आया सेवेंटी टू, अभी टॉप पे सेवेंटी टू है, तो यार वो तो सेवेंटी वन से बड़ा है, तो अच्छी बात है, seventy one is happy, seventy one यहाँ पर आ जाएगा। सेवेंटी वन का इंडेक्स हमें पता है क्या है, सेवेंटी वन का इंडेक्स थ्री, और स्टैक के टॉप पे सेवेंटी टू था ना, जो इससे जस्ट बड़ा था, फाइव था उसका index, five minus three two, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा टू, ओ, ओ सॉरी, यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा टू, ठीक है। अब यहाँ पर आई आ गया इधर, ओके, आई यहाँ पर आ गया, यहाँ तक ठीक है। अब आए हम सेवेंटी फाइव पर, तो सेवेंटी फाइव ने देखा स्टैक के टॉप पे अच्छा सेवेंटी वन है, वही तो मुझसे छोटा है तो मुझे इसको हटाना पड़ेगा, मैंने इसको हटा दिया, ठीक है। उसके बाद फिर आया स्टैक के टॉप पे क्या है, सेवेंटी टू है। जब तक मुझे बड़ा एलिमेंट नहीं मिलेगा तब तक मैं पॉप करता चलूँगा, मैं पॉप करता जा रहा हूँ, देखो सेवेंटी टू। अब आया सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स तो भाई सेवेंटी फाइव से बड़ा है तो अच्छी बात है, seventy five is happy, seventy five happy है, सेवेंटी फाइव यहाँ पर आ गया, ठीक है। सेवेंटी फाइव का इंडेक्स क्या है, टू है, और सेवेंटी सिक्स का इंडेक्स कितना था, सिक्स था, so six minus two four होगा, तो यहाँ पर आंसर फोर लिख देंगे, ओके। अब आई आगे आ जाएगा यहाँ पर, आई आ गया यहाँ पर सेवेंटी फोर है, ठीक है। अब देखो सेवेंटी फोर ने देखा स्टैक के टॉप पर, अच्छा सेवेंटी फाइव है, ये तो मुझसे बड़ा है, तो सेवेंटी फोर इज़ हैप्पी, ठीक है। सेवेंटी फोर का इंडेक्स मैं लिख देता हूँ यहाँ पर वन है ना, और सेवेंटी फाइव का इंडेक्स टू है, तो टू माइनस वन वन होगा, तो यहाँ पर आंसर मैंने वन लिख दिया, ठीक है। अब आई आगे जाएगा, ठीक है, आई यहाँ पर आ गया सेवेंटी थ्री पर, सेवेंटी थ्री ने देखा अच्छा टॉप पर सेवेंटी फोर, ये तो मुझसे बड़ा है तो I am happy, ठीक है, सेवेंटी थ्री इज़ हैप्पी, मुझसे बड़ा एलिमेंट मिल चुका है मुझे। सेवेंटी थ्री का इंडेक्स क्या है भाई, ज़ीरो है, और सेवेंटी फोर का इंडेक्स क्या था, वन था, तो one minus zero one, one आ गया। यही हमारा आंसर था, याद है, ये हमारा आंसर था। तो और आई फिर यहाँ पर आ जाएगा, तो ख़त्म कहानी हमारा, ये हमारा आंसर आ गया। तो काफ़ी सिंपल है, है ना। हम स्टैक में, मतलब हम तब तक स्टैक से पॉप करते चलेंगे जब तक मुझे जस्ट बड़ा एलिमेंट ना मिल जाए, और अगर स्टैक खाली हो गया तो भाई आंसर ज़ीरो होगा, है ना, मतलब कोई भी बड़ा एलिमेंट मुझसे नहीं है राइट साइड में, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ यहाँ बढ़ता जा रहा हूँ ना, तो देख रहे हो मुझे पास्ट की इन्फॉर्मेशन जो है वो स्टैक से मिलते जा रही है, है ना। तो स्टैक इसी में हेल्प करता है, पास्ट की इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मुझे कोई डिसीजन लेना है फ्यूचर में तो स्टैक हेल्प करता है, ठीक है। और इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे हैं, इसी को बोलते हैं मोनोटोनिक स्टैक, क्योंकि आप ध्यान दो ये हमने यहाँ पर एक ऑर्डर मेंटेन कर रखा है, देख रहे हो डिक्रीजिंग ऑर्डर है, है ना, सेवेंटी सिक्स से सेवेंटी फाइव से सेवेंटी फोर से सेवेंटी थ्री, डिक्रीजिंग ऑर्डर है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसका कोड तो आप कर लेंगे, कोड ज़्यादा कुछ है नहीं, बहुत सिंपल है। आई इज इक्वल टू यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ऐसे ऐसे बढ़ते जाएंगे, स्टैक में पुश करते चलेंगे, ठीक है। और स्टैक में अगर बड़ा कोई मिल जाता है, छोटा मुझसे मिल रहा है एलिमेंट, तो मैं पॉप करता चलूँगा, जैसे ही बड़ा एलिमेंट मिलेगा तो मैं आंसर निकाल के डाल तो लूँगा यहाँ पर, और साथ ही साथ मैं यहाँ पर पुश भी करता चलूँगा। तो वो कोड करेंगे तो फिर से वो स्टोरी सुनाऊंगा मैं, वो समझ में आ जाएगा। उससे पहले आते हैं Time Complexity में, ठीक है। Time Complexity तो यार देखो, I don't know, मतलब कुछ वीडियोस मैंने देखे थे, उन्होंने अ, बस बता दिया कि ओवन Time Complexity है, बट बहुत लोगों का डाउट होता है कि ये ओवन क्यों है, ठीक है। क्योंकि अगर मैं कोड अगर आपको दिखाऊंगा ना तो कोड आप कैसे करोगे, ऐसे ही करोगे ना, for I is equal to N minus one से स्टार्ट करोगे, I greater than equal to zero जाएगा, आई माइनस माइनस जाता रहेगा, ठीक है। इसके बाद आप याद करो मैंने क्या बोला था, आप ये करोगे ना, वाइल Not of stack dot empty, जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं होता, है ना, एंड एंड कब तक पॉप करते चलोगे, जब तक जो मेरा करंट, करंट एलिमेंट है, यानी कि अरे ऑफ आई जो है, है ना, वो बड़ा या तो इक्वल हो स्टैक डॉट टॉप के, है ना, क्योंकि मुझे स्टैक डॉट टॉप में बड़ा एलिमेंट चाहिए। अगर छोटा मिल रहा है तब तो मैं भाई, अ, पॉप करता चलूँगा। स्टैक डॉट टॉप नहीं होगा, array of stack dot top होगा, क्योंकि स्टैक डॉट टॉप एक्चुअली में इंडेक्स है, स्टैक में हम इंडेक्स स्टोर करेंगे, ठीक है। तो जब तक मुझे छोटा एलिमेंट मिलते जा रहा है ना स्टैक में, मैं वह पॉप करते चलूँगा। तो यहाँ मैं क्या कर रहा था याद है, स्टैक डॉट पॉप करते जा रहा था, है ना। उसके बाद, अ, ये मान लेते हैं ये कहानी खत्म हो गई, फिर उसके बाद हम यहाँ आंसर निकाल लेते थे। स्टैक अगर एम्प्टी हो गई तो आंसर ज़ीरो होगा, एम्प्टी नहीं हुई तो स्टैक के टॉप में जो इंडेक्स है उसका इंडेक्स और अभी जो मेरा करंट एलिमेंट है उसका इंडेक्स, है ना, यानी कि एस टी डॉट टॉप, है ना, माइनस करंट इंडेक्स आई है, ये आंसर हम निकाल लेंगे और ये आंसर हम स्टोर कर देंगे अपने रिजल्ट में और स्टैक में पुश कर देंगे करंट वाले इंडेक्स को, S T dot push I को पुश कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है, बट एक चीज़ ध्यान दो, आप देख रहे हो एक तो फॉर लूप यहाँ पर है, ठीक है, एक तो सॉरी ये, ये वाइल लूप यहाँ पर हो गया और ये फॉर लूप बाहर का हो गया, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, अं-, एक तो फॉर लूप बाहर है, अंदर भी एक और वाइल लूप है, तो देख के नहीं लग रहा कि ओ ऑफ एन स्क्वायर है, है ना, ये तो साफ लग रहा है कि यार ओ एन स्क्वायर है, लेकिन ये ओ ऑफ एन स्क्वायर नहीं है। अगर आप एक चीज़ ध्यान दो ना, तो इस स्टैक पर, इस स्टैक पर कोई भी एलिमेंट सिर्फ एक ही बार पुश होता है और वो एक ही बार पॉप होता है। कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं है जो दोबारा पुश हुआ और दोबारा पॉप हुआ, या तिबारा या चार बार या पांच बार, ऐसा कभी नहीं हुआ। आप कोई भी एग्जांपल दे के देख लो, कोई भी एग्जांपल देख देख लो, कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं था जो स्टैक पे पुश हुआ था, फिर बाद में वो पॉप हुआ, फिर दोबारा पुश हो गया किसी कारण से, कभी ऐसा नहीं हुआ, है ना। वो एक ही बार स्टैक में पुश हुआ, ठीक है, और पॉप होना हुआ तो बस एक ही बार पॉप हुआ, ठीक है। तो मैक्सिमम क्या हो रहा है, एक एलिमेंट पर दो ऑपरेशन हो रहे हैं, एक बार पुश हो रहा है और एक बार पॉप हो रहा है, मैक्स टू मैक्स, ठीक है। यानी कि हर एलिमेंट पर हम सिर्फ दो ही काम कर रहे हैं, या तो पुश या तो पॉप, ठीक है। हर एलिमेंट पर सिर्फ दो ही काम कर रहे हैं, मान लेते हैं एन एलिमेंट है तो सब में सिर्फ दो काम कर रहे हैं, ठीक है। तो एन इंटू टू होगा इसका Time Complexity ना, ठीक है। याद करो ब्रूट फोर्स में क्या होता था कि आई था, फिर आप जे बढ़ाते थे पूरा, मतलब हर एन के लिए एन माइनस वन बढ़ा रहे थे आप, आगे जा रहे थे, तभी तो एन स्क्वायर माइनस एन हो जाता था, तभी तो, अ, वो ओ एन स्क्वायर होता था। यहाँ पर ऐसा थोड़ी हो रहा है, आप मैक्स टू मैक्स हर एक एलिमेंट पर सिर्फ दो काम करते थे, तो एन इंटू टू होगा, है ना, जिसको आप इफेक्टिवली ओ एन लिख सकते हो। यहाँ तक क्लियर है? ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। आई एम नॉट श्योर कि बहुत लोगों ने बताया है कि नहीं यूट्यूब वीडियो में। एक वीडियो मैंने देखी थी, वो बंदा अच्छा पढ़ाता है, बट I don't know उसका भी शायद नहीं बता रखा उसने, क्योंकि कमेंट में बहुत लोगों ने पूछा है कि how is it O of N N into two and not O N square, तो मुझे लगा कि मुझे बताना चाहिए, ठीक है। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अब कुछ नहीं करना है यार, सिंपल जो मैंने स्टोरी बताई है उसको कोड में कन्वर्ट करना है। तो now let's convert the story to the code. चलो कोड करते हैं, ओके।
तो चलो यार, ब्रूट फोर्स तो आपको करना चाहिए और कर लेना खुद से, ठीक है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट इंटरव्यूज़ के लिए। हम आते हैं डायरेक्ट अपने ऑप्टिमल अप्रोच पे, और क्वेश्चन तो आपको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। तो चलो डायरेक्ट आ जाते हैं ऑप्टिमल अप्रोच। मैंने क्या बोला था कि स्टैक लेना पड़ेगा, चलो ठीक है स्टैक ले लिया। उसके बाद हमेशा की तरह पहले तो एन निकाल लो यार, है ना, टेम्परेचर्स डॉट साइज, ठीक है। इसके बाद एक रिजल्ट नाम का वेक्टर बना लेते हैं, ठीक है, रिजल्ट नाम का, वो भी एन ही साइज़ का होगा, है ना, हम हर एक इंडेक्स का रिजल्ट निकाल रहे हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला था, मैं I is equal to N minus one से स्टार्ट करूँगा, I greater than equal to zero होगा, आई माइनस माइनस, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि जो एलिमेंट अभी आएगा वो पहले तो ये चेक करेगा कि भाई स्टैक के टॉप में अगर मुझसे कोई छोटा एलिमेंट है या मुझसे बराबर है, उसको मैं डिलीट कर दूंगा, पॉप कर दूंगा, क्योंकि मुझसे जस्ट बड़ा एलिमेंट चाहिए, ना इक्वल चाहिए ना छोटा चाहिए। तो मैं क्या बोला कि जब तक स्टैक एम्प्टी ना हो, जब तक स्टैक एम्प्टी ना हो, सॉरी, एम्प्टी ना हो, एंड एंड मैं जो करंट एलिमेंट हूँ, करंट एलिमेंट क्या है, आई है, अगर मैं, ठीक है, ग्रेटर हूँ या इक्वल हूँ स्टैक के टॉप वाले एलिमेंट से, मतलब स्टैक में जो एलिमेंट है वो मुझसे छोटा है, तो मुझे उसको हटाना पड़ेगा, ठीक है। Temperature of S T dot top में जो एलिमेंट है, ऑब्वियस है एस टी डॉट टॉप क्या था, इंडेक्स डाल रहे थे ना, तो इंडेक्स मिल जाएगा इससे, और हम यहाँ पर टेम्परेचर्स में इंडेक्स डाल के वो एलिमेंट निकाल लेंगे, ठीक है। तो अगर वो मुझसे छोटा या मुझसे बराबर है, ठीक है, मुझसे छोटा या मुझसे बराबर है, तो मैं ऑब्वियस है उसको पॉप करते चलूँगा, ठीक है, स्टैक डॉट पॉप करता चलूँगा, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद वही सिंपल सा कि अगर स्टैक एम्प्टी हो गया, मतलब कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं मिला राइट साइड में जो मुझसे बड़ा है, तो रिजल्ट इस इंडेक्स का आंसर मेरा ज़ीरो हो जाएगा, है ना। एल्स अगर ऐसा नहीं है तो भाई रिजल्ट ऑफ आई क्या हो जाएगा, याद करो डिफरेंस दोनों इंडेक्स का, है ना। तो एस टी डॉट टॉप एक क्या था, इंडेक्स था, माइनस करंट इंडेक्स, है ना, इतना क्या हो गया, नंबर ऑफ डेज हो गया ना, नंबर ऑफ डेज हो गया, ठीक है। और यार लास्ट में मैंने क्या बोला था कि स्टैक में हमें करंट इंडेक्स को डालना पड़ेगा, है ना, S T dot push I, यहाँ तक क्लियर है। लास्ट में हम क्या कर देंगे, अपने रिजल्ट को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो चलो अब बस इसको रन करके देख लेते हैं। आई होप कुछ गलती हमने करी नहीं हो। Let's see, great, let's try to submit and see if you are able to pass all the test cases. Great, we have passed all the test cases, we have solved this question, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया हो। कोई भी डाउट होता है please raise it in the comment section, I try to help you out. See you guys in next video, thank you.